So good evening class. थोड़ा सा लिंक मुझसे गलत शेयर हो गया था आज। चलो, so very very good evening class. आज दूसरा लिंक मैंने गलती से शेयर कर दिया था आपके बीच में, आ, जो कल वाला क्लास था उसका लिंक शेयर कर दिया, तो बहुत सारे बच्चे अभी तक तो जानकारी नहीं हो पाई होगी कि सर अभी क्लास में आ गए हैं। बट ठीक है, चलो हम लोग बहुत सारे बच्चों को बता देते हैं। पाठक जी एक बार आप ग्रुप में शेयर कर दीजिए, है ना, ताकि बाकी लोग को इन्फॉर्म हो जाए कि सर क्लास में आ गए हैं। दूसरी बात, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज का सेशन जो है आधे घंटे का नहीं होगा रिचा, आज का जो सेशन होगा पूरे एक घंटे का होगा, फॉर वन आवर, ठीक है। दूसरी बात यह है कि मेरा नाम चंचल अग्रवाल है और मैं टीटी कैटेगरी में पढ़ाता हूँ और मैं पढ़ाता हूँ सोशल स्टडीज़ पढ़ाता हूँ। और ध्यान रखिएगा कि मैं कई सारे कोर्सेज लेकर आया हूँ, है ना, अपकमिंग में भी हैं, और जिसमें CTET का बैच भी चल रहा है जो कि पाँच मई से लॉन्च हो रहा है। इसके बाद में एक CTET का बैच मेरा चल रहा है, दो बैचेस मेरे आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे कई सारे बैचेस CTET के हैं, UPTET के हैं, ठीक है। प्रियंका पाठक जी, प्रिया, सभी को नमस्ते। और जितने बैचेस चल रहे हैं दोस्तों, जितना के वी एस के ये जितने बैचेस चल रहे हैं, उन सारे बैचेस के लिए ये आपकी फ़ीस स्ट्रक्चर है। आ, इस फीस स्ट्रक्चर को मैं भी थोड़ा सा चेंजेस करने हैं इसमें, है ना। देखिए ये फीस स्ट्रक्चर है, ध्यान रखिएगा, ये फीस स्ट्रक्चर है, ध्यान रखिएगा कि तीन महीने का, छः महीने का, आ, एक साल का और दो साल का। बाकी रेफरल कोड इस्तेमाल कीजिएगा चंचल अग्रवाल, आपकी फ़ीस जो है वो कम हो जाएगी, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज के अद्भुत सेशन को। सेशन की बात की जाए दोस्तों तो आज हमारा सेशन क्या होने वाला है, स्लाइड शो फ्रॉम बिगनिंग, ठीक है। हाँ जी, स्लाइड शो क्या करने वाले हैं आज हम लोग। प्रीति रतिका बेटा एक घंटे क्लास होगा, ध्यान रखिएगा कि हम लोग का जो सेशन होने वाला है वो पूरे एक घंटे का होने वाला है, ठीक है, लगभग एक घंटे का, ठीक है। चलो मनप्रीत, क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन बहुत दमदार होगा, मॉडर्न इंडिया के बहुत ही दमदार क्वेश्चन होंगे। आपने जानते हो नेताजी सुभाष चंद्र बोस, है ना। नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बात की जाए तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने अंडमान द्वीप, अंडमान निकोबार सुना है कभी आपने? उस अंडमान द्वीप का क्या नाम रखा था, क्या नाम रखा दोस्तों, ठीक है, उसको बोलते हैं वतन, शिवाजी, शहीद या आज़ाद। ध्यान रखिएगा कि हमारे सुभाष चंद्र बोस ने जब आज़ाद हिंद फौज का गठन किया था तो कहा जाता है कि जापानीज ने अंडमान को जीत लिया था और जब जापानीज ने अंडमान को जीत लिया तो अंडमान जीतने के बाद सुभाष चंद्र बोस को वो हैंडओवर कर दिया था और जब वो हैंडओवर कर दिया गया था उसका नाम था शहीद। याद रखिएगा, सी इसका जवाब होगा शहीद नाम रखा गया था। क्या नाम रखा था? शहीद। पुनीत कुमार, अनमोल, मिताली सभी को नमस्ते, है ना। क्या नाम रखा दोस्तों? शहीद नाम रखा था। अंडमान का नाम क्या है? शहीद है। और जो निकोबार है उसका नाम क्या रखा था? निकोबार का नाम रखा था आज़ाद। ये बात ज़रूर दिमाग में रखिएगा, ठीक है। ये मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं दोस्तों, ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके दिमाग में होने चाहिए। ये है नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। ये आईसीएस ऑफिसर हुआ करते थे और ये वो अंडमान है, इसका नाम रखा था इन्होंने शहीद, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, गांधी जी के नेतृत्व में, गांधी जी के नेतृत्व में जो आंदोलन किए गए उनका क्रम क्या है दोस्तों? उनका क्रम क्या है? पहले अहमदाबाद, खेड़ा, चंपारण या राजकोट। एक दो तीन चार, एक तीन चार दो, ठीक है। आप मैच कर लीजिए, मैं फटाफट बता देता हूँ, कोई बात नहीं प्रीति। सुश-, आ, सुशांत भैया नमस्ते। ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले हुआ था खेड़ा। खेड़ा के बाद कहाँ चलेंगे? अहमदाबाद। अहमदाबाद सॉरी, सबसे पहले क्या होगा? चंपारण। चंपारण कब हुआ है? अप्रैल 1917 में चंपारण मूवमेंट हुआ था, जो कि गांधी जी का पहला आंदोलन था। चंपारण के बाद कहाँ चलेंगे हम लोग? चंपारण के बाद चलेंगे अहमदाबाद। अहमदाबाद के बाद कहाँ चलेंगे? खेड़ा आंदोलन, खेड़ा, खेड़ा। और खेड़ा के बाद कहाँ चलेंगे? आपके राजकोट में, ठीक है। ध्यान रखिएगा, पहले चंपारण है, अहमदाबाद है, खेड़ा है, राजकोट है। Three one two four, three one two four खोज लो भैया, थ्री वन टू फोर ये रहा, दैट इज ई आंसर होगा, ठीक है। ये सारी बातें आपके बोर्ड पर होनी चाहिए, ठीक है। चलो, ये है महात्मा गांधी जी, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी। एक बात बताइएगा कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को उपाधि राष्ट्रपिता किसने दी है? ध्यान रखिएगा 1944 में सिंगापुर से राष्ट्रपिता की उपाधि दी है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या कह रहा है? गांधी जी ने पहली बार, दोस्तों क्या क्वेश्चन है? गांधी जी ने, हमारे मोहनदास गांधी जी ने भारत में, भारत में, इंडिया में सार्वजनिक रूप में, मींस पब्लिक लाइफ में पहली बार अपनी उपस्थिति कब दर्ज करवाई थी? खेड़ा आंदोलन में, अहमदाबाद आंदोलन में, चंपारण आंदोलन में या फिर बनारस आंदोलन में, ठीक है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन बहुत सिंपल सा पूछ रहा है कि गांधी जी का भारत में, गांधी जी का भारत में प्रथम आंदोलन कौन सा है? सार्वजनिक उपस्थिति का मतलब होता है कि वो पहली बार जनता के मुद्दों के साथ कब रूबरू हुए थे। तो आपको पता होना चाहिए कि अप्रैल 1917 में कब हुए थे? अप्रैल, अप्रैल 1917 में गांधी जी जो हैं वो चंपारण के मसलों को लेकर पहली बार पब्लिक लाइफ में आए थे। चंपारण भारत किस राज्य में पड़ता है? चंपारण भारत के बिहार राज्य में रहता है। मेरे सामने जो जो लोग बिहार से बिलोंग करते हैं वो कमेंट सेक्शन में टाइप करें बिहार, ताकि मुझे पता चल जाए कि आप लोग बिहार से बिलोंग करते हो, ठीक है। सुनैना भैया नमस्ते, है ना। चलो, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिएगा। 1939, 1939 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने, 1939 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने त्रिपुरी में जब कांग्रेस की मीटिंग हुई थी तो वहां पर उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। आपको पता होना चाहिए कि 1939 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस से इस्तीफा दे दिया था। कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद 1939 में सुभाष चंद्र बोस ने जिस इंस्टीट्यूशन की स्थापना की उसका नाम क्या है? इंडियन रिवोल्यूशनरी एक्ट, उसके बाद में आज़ाद हिंद फौज, उसका नाम है फॉरवर्ड ब्लॉक या इंडियन फ्रीडम लीग। फटाफट बताइएगा दोस्तों। पूजा भैया नमस्ते, है ना, कैसे हो आप लोग? फटाफट बताइएगा। अभिनव मेरे भाई नमस्ते। फटाफट बताइएगा कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने 1939 में जब कांग्रेस को लीव किया था तो उन्होंने बंगाल में जाके, उन्होंने बंगाल में जाके जिस संगठन का निर्माण किया था उसका नाम क्या था? फॉरवर्ड ब्लॉक। याद रखिएगा फॉरवर्ड ब्लॉक स्टैब्लिश किसके द्वारा है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। ये आज भी एक्टिव है एकता, ध्यान रखिएगा बेटा, ये आज भी एक्टिव है। शैलेश यादव जी, एकता, शुभम, सभी को नमस्ते भैया, ध्यान रखिएगा। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ पे होती है? ध्यान रखिएगा आज़ाद हिंद फौज की स्थापना जो होती है वो सिंगापुर में होती है। लेकिन फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कहाँ पे होती है? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना होती है आपके पश्चिम बंगाल में, बंगाल वाले इलाके में। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये एक फोटो आपको दिखा सकता हूँ, कुछ आपको अंदाज़ा लग जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है, इन चारों में कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का दो बार अध्यक्ष बना है? ध्यान रखिएगा जॉर्ज यूल, उसके बाद में ए वेब, हेनरी कॉटन या विलियम वेडनबर्ग। हाँ लतिका तुम भी हो, बिल्कुल सही बात है, है ना। फटाफट बताइएगा कि निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को, किस व्यक्ति को कांग्रेस का दो बार अध्यक्ष बनाया गया है। ध्यान रखिएगा विलियम वेडनबर्ग। इस तरह के क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में खूब आते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ये कांग्रेस के दो बार अध्यक्ष बने हैं, एक बने हैं 1889, 1889 जब कांग्रेस की मीटिंग हुई थी बॉम्बे में, और दूसरी बात कांग्रेस के अध्यक्ष बने हैं 1910 में जब कांग्रेस की मीटिंग हुई थी कहाँ पे, याद नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, हेनरी कॉटन कब बने हैं? हेनरी कॉटन बने हैं 1904 में, ठीक है। और जॉर्ज यूल कब बने हैं? जॉर्ज यूल बने हैं 1888 में, कहाँ पर? इलाहाबाद में। ये सारी बातें कॉपी पे नोट करते हुए चलिएगा क्योंकि एग्जाम में मैच करने को कभी-कभी इस तरह के ऊटपटांग क्वेश्चन भी फंस जाते हैं दोस्तों, इस तरह के ऊटपटांग क्वेश्चन भी फंस जाते हैं, तो हमें ऊटपटांग क्वेश्चन को भी फेस करने के लिए तैयार रहना होगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक मिनट रुकिएगा, मैं जरा सा कैमरा थोड़ा सही करूं, है ना, कैमरा सही कर रहा हूँ, एक सेकंड आपकी वॉइस रुक रहा हूँ मैं, ठीक है।
चलो कुछ सही हुआ। चलो माफ़ी चाहूँगा थोड़ा सा ये जो टेक्निकल इशू आया था। हाँ देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, आ, मैं पढ़ के सुना रहा हूँ आपको। देखिए गांधी जी ने 1932 में, गांधी जी ने 1932 में आमरण अनशन, आमरण अनशन मुख्यतः इसलिए किया, क्यों किया? देखिए आप जानते हो कि सन 1932 में गांधी जी क्या क्या, गांधी जी जो हैं यरवदा जेल में, यरवदा जेल में क्या हो गए थे, आमरण अनशन, बोला था कि हम मर जाएंगे। अब ये क्यों मरने की धमकी दे रहे थे? क्योंकि गोलमेज सम्मेलन में चर्चा का कोई निष्कर्ष नहीं निकला, इसलिए हिंदू मुस्लिम लीग महत्वपूर्ण मुद्दों पर बात नहीं कर रही थी। रैमसे मैकडोनल्ड ने कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी या सरकार के वायदे के विपरीत उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया था। अभिषेक जी नमस्ते भैया, गुड इवनिंग। नेहा, जगतपाल जी सभी को नमस्ते, है ना। फतिका गर्ग भैया नमस्ते। फटाफट बताइएगा गांधी जी 1932 में आमरण अनशन पे क्यों बैठ गए थे? ध्यान रखिएगा गांधी जी 1932 में आमरण अनशन वो मरने के लिए इसलिए तैयार हो गए थे क्योंकि ब्रिटिश प्रधानमंत्री, ब्रिटिश पीएम रैमसे मैकडोनल्ड, ध्यान रखिएगा ये उस समय ब्रिटेन के पीएम हुआ करते थे रैमसे मैकडोनल्ड। और इस आदमी ने क्या किया था, इस आदमी ने भारत में दलितों के लिए क्या किया था, दलित समाज के लिए कम्युनल अवार्ड की घोषणा की थी, जिसमें कहा गया था कि दलित समाज का जो अब निर्वाचन होगा, उनका जो इलेक्शन होगा वो एक अलग तरीके से होगा। एक दलित को एक दलित ही वोट कर सकता है, कोई अदर कम्युनिटी के वोट नहीं कर सकते हैं। ये हमारे देश को तोड़ने की साजिश थी। पहले हिंदू मुस्लिम करवाया था, फिर हिंदुओं को आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहे थे, और इसी बात को लेकर गांधी जी जो, जो थे वो अड़ गए थे, बोले थे कि यार ये नौटंकी नहीं होने देंगे हम। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये देखिए पूरा मामला था जब सरदार पटेल जो हैं, नेहरू जो हैं, सब समझाने गए थे गांधी जी को, मान जाइए, ठीक है। एक बात बताइएगा, किसमें, निम्नलिखित में से किसमें, निम्नलिखित में से किसमें जो है पंडित नेहरू को, पंडित नेहरू मतलब पंडित जवाहरलाल नेहरू को विश्वास नहीं था। निम्नलिखित में से किसमें पंडित जी को विश्वास नहीं था? प्रेस की स्वतंत्रता, बोलने की स्वतंत्रता, धर्मनिरपेक्ष या आर्थिक असमानता में। फटाफट बताइएगा दोस्तों कि पंडित नेहरू को किस चीज़ में विश्वास नहीं था। अगर पंडित नेहरू की बात की जाए दोस्तों, तो पंडित नेहरू को विश्वास नहीं था इस चीज़ में, आर्थिक असमानता में। वो तो आर्थिक समानता की बात करते थे दोस्तों, इकोनॉमिकली इक्वालिटी आए, क्योंकि इकोनॉमिकली इक्वालिटी आए तभी तो ये सोशलिस्ट कहलाते थे। नेहरू क्या थे? पंडित नेहरू जो हैं वो सोशलिस्ट थे, वो समाजवाद थे, समाजवादी थे। अगर समाजवादी की बात की जाए, समाजवादी क्या बात करता है? हमेशा हमेशा बात करता है कि आर्थिक तौर पे समानता होनी चाहिए, है ना। ये बात समझ में आ रही है। और वैसे पंडित नेहरू किस, किसकी सपोर्ट करते हैं? पंडित नेहरू जो हैं वो कहते हैं कि प्रेस की आज़ादी होनी चाहिए, व्यक्ति को बोलने का अधिकार मिलना चाहिए, भारत एक सेकुलर कंट्री है। ये पंडित नेहरू के विचार थे भारत को लेकर। इमरान अली भैया गुड इवनिंग। एक बार आपसे निवेदन है कि आपके पास में एक बटन होगा शेयर वाला, आप सारे फ्रेंड्स मिलकर एक बार फटाफट इसको शेयर कर दो, क्योंकि मैं आपको वो क्वेश्चन भी करवा रहा हूँ जो कि एग्जाम में आपको सीधे फंसेंगे और आप इस तरह के सवाल कर नहीं पाते हो, इसीलिए मैं आपको मैं करवा रहा हूँ ताकि आपका संग जस्टिस हो जाए, कुछ क्वेश्चंस आपको मिल जाएं। ये है हमारे पंडित नेहरू जो देश की आज़ादी में बड़ा रोल प्ले किए थे, प्रेस की स्वतंत्रता हो, बोलने का अधिकार हो, भारत एक सेकुलर कंट्री है, इस तरह की विचारधारा रखने वाले कौन थे? ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर थे। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्वाधीन भारत में, स्वाधीन भारत की अस्थायी सरकार, अस्थायी सरकार की घोषणा कब की है? ध्यान रखिएगा कि पंडित नेहरू ने जो अस्थायी की सरकार की घोषणा की है वो की है 19 अक्टूबर 1943, 20 अक्टूबर 1943, 21 अक्टूबर 1943 या 24 अक्टूबर 1943। ध्यान रखिएगा कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जब सिंगापुर में थे, कहाँ पे? सिंगापुर में। जब ये सिंगापुर में थे और सिंगापुर में इन्होंने आईएनए आज़ाद हिंद फौज की कमान संभाली, तो आज़ाद हिंद फौज की कमान संभालने के बाद इन्होंने 21 अक्टूबर, 21 अक्टूबर 1943 को, 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापुर में एक प्रकार की गवर्नमेंट बनाई, है ना। अब चूंकि गवर्नमेंट स्टेबल नहीं थी, उसको बहुत ज़्यादा मान्यता नहीं मिली थी, इसीलिए उस गवर्नमेंट क्या बोलते हैं, उस गवर्नमेंट को बोलते हैं अस्थायी गवर्नमेंट। और इसको मान्यता दो देशों ने दी थी, एक ने जापान ने दी थी और एक ने जर्मनी दी थी। ये जो अस्थायी सरकार है वो सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा आपके, आ, सिंगापुर में बनाई जा रही है। रूबी कुमारी भैया नमस्ते। ये भैया देखो, ये वो क्वेश्चन है जो आपने जनरली नहीं देखे हैं। आप लोग मेरे संग आते हो कभी-कभी आसान क्वेश्चन, कभी-कभी आपको मैं थोड़े से अच्छे लेवल क्वेश्चन भी कराऊंगा, ताकि जब इस तरह के सवाल आए UPTET में, REET में, SuperTET जूनियर में, CTET में, तो आप परेशान मत हो कि हाँ हमने सुना ही नहीं है, यार सुना है आपने, तो इसका फ़ायदा क्या मिलेगा, आपने कम से कम घटनाओं को सुना तो होगा। जब सुना होगा तो सवाल क्या होंगे, गलत नहीं होंगे। अगला सवाल देखिएगा, ठीक है। अगला सवाल क्या है कि आप जानते हो रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में। रविंद्रनाथ टैगोर के सुझाव पर बंगाल का विभाजन का दिन 16 अक्टूबर 1905 को क्या मनाया गया था? आप जानते हो कि रविंद्रनाथ टैगोर ने क्या कहा 16 अक्टूबर 1905 को जब बंगाल का विभाजन हुआ, उन्होंने कहा कि एकता दिवस के रूप में मनाओ, कला दिवस, रक्षाबंधन या भाईचारा। फटाफट बताइए क्या जवाब होगा।
हाँ जी, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था उस समय। 1943 थी। कभी कभी क्लोज कॉल होनी चाहिए मनमीत, जब तक क्लोज कॉल नहीं होगी कैसे काम चलेगा। देखिए जवाब क्या होगा इसका, जवाब होने वाला है आपका रक्षाबंधन। ये रक्षाबंधन, रक्षाबंधन की बात हो रही है, बी जवाब होगा रक्षाबंधन की बात करिएगा, क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर कहते थे कि 16 अक्टूबर 1905 जब बंगाल का विभाजन किया गया, हमारी हिंदू मुस्लिम एकता को तोड़ने का कोशिश किया, तो रविंद्रनाथ टैगोर ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने कहा कि एक काम करो, तुम जो है हिंदू लोग जो है मुसलमानों की कलाई के ऊपर राखी बांध दिए, मुसलमानों को बोला कि आप हिंदू की कलाई पर राखी बांध दिए, ताकि ब्रिटिशर्स को ये मैसेज जा सके कि हम इंडियंस जो हैं वो यूनाइटेड हैं, उनको गलत मैसेज ना जाए कि हम जो हैं टूट सकते हैं। ठीक है, ये बात ज़रूर दिमाग में रखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये है माननीय रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है, ऑनरेबल। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, मद्रास। देखिएगा मद्रास की बात की जाए, मद्रास चेन्नई कहते हैं वर्तमान में, मद्रास के 1927 के कांग्रेस अधिवेशन का, ठीक है, आप जानते हो 1927 में कांग्रेस की मीटिंग कहाँ पर हो रही है, मद्रास में हो रही है। एक बात बताइए कि मद्रास के मद्रास में जब 1927 में कांग्रेस की मीटिंग हुई तो वहाँ पे तय किया गया था कि साइमन कमीशन का विरोध किया जाएगा, क्योंकि कांग्रेस वालों को पता चल गया था कि साइमन कमीशन में जो सात मेंबर्स आएंगे वो सारे के सारे गोरे हैं, इसीलिए पहले ही तय हो गया था, मद्रास में ही तय हो गया था कि जब नेक्स्ट ईयर ये लोग आएंगे तो पटक पटक के मारना है, साइमन गो बैक के नारे लगाने हैं। अब उस समय मद्रास सेशन का अध्यक्ष कौन था? सी आर दास, मोतीलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू या एम ए अंसारी? कौन थे इन चारों में, कौन था? यशु बिल्कुल नए क्वेश्चन है, बिल्कुल नए क्वेश्चन है, आपको देंगे आपको हम, ठीक है, ध्यान रखिएगा, है ना, ध्यान रखिएगा। जवाब क्या होगा? M A Ansari. Doctor M A Ansari जो हैं, एम ए अंसारी बहुत बड़े वकील भी हैं, है ना, और इंडियन इंडियन इंडिपेंडेंट में बड़ा रोल प्ले किया है, है ना, तो ये वही लोग हैं, ठीक है। चलिए अंसारी साहब, ध्यान रखिएगा कि 1927 में कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे एम ए अंसारी। ये देखिए लिखा है ना, Simon go back, Simon go back, Simon go back के नारे लगाए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 1938 में, 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्थापित राष्ट्रीय योजना समिति, दोस्तों क्या लिखा हुआ है, राष्ट्रीय योजना समिति। राष्ट्रीय योजना समिति की बात की जाए तो उसका मतलब होता है नेशनल प्लानिंग कमेटी। क्या नाम है? नेशनल प्लानिंग कमेटी। ये बात समझ में आ रही है। तो 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्थापित नेशनल प्लानिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन था? कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद या जेबी कृपलानी? फटाफट बताइएगा दोस्तों क्या जवाब होगा।
बहुत गलत बात है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्या जवाब होगा? जवाब होने वाला है आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू। देखो, नेशनल प्लानिंग कमेटी की बात की जाए तो नेशनल प्लानिंग कमेटी को गठन किया था किसने? नेशनल प्लानिंग गठन गठित हुई थी आपके नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने नेशनल प्लानिंग कमेटी गठन तो किया, लेकिन उसको लीड किसने किया था? उस प्लानिंग कमेटी को लीड करने वाले कोई और नहीं बल्कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं। ध्यान रखिएगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। सॉरी, लीड करने वाले कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। सॉरी, ये जवाब होगा कि नेशनल प्लानिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, ये जवाब होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सांप्रदायिक पंचाट का जनक कौन था? सांप्रदायिक पंचाट का जनक कौन था? लॉर्ड लिनलिथगो, रीडिंग, इरविन या मैकडोनल्ड? अभी मैंने बताया था, अभी मैंने बताया था 1938 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने जब कांग्रेस की मीटिंग की थी तो उन्होंने क्या किया था? नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन किया था। लेकिन नेशनल प्लानिंग कमेटी को काम करने वाला व्यक्ति कौन है? तो नेशनल प्लानिंग कमेटी पे काम करने वाले कोई और नहीं बल्कि पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि सांप्रदायिक पंचाट का जनक किसको बोलते हैं? कम्युनल अवार्ड का जनक किसको बोलते हैं? रैमसे मैकडोनल्ड। ये ब्रिटिश पीएम थे, इन्होंने ही दलितों के समाज के लिए क्या किया था? अलग सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम की वकालत की थी। अभिनव जवाब होगा रैमसे मैकडोनल्ड। और ये जो घोषणा जो हो रही है वो कब हो रही है? 1932 में हो रही है। क्या ये बात समझ में आ रही है? अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित घटनाओं को क्रम से सेट कीजिए। देखिए, अगर आप इसको सेट करने पे आए तो आप देखिएगा कि सबसे पहले हुआ है आपका, सबसे पहले हुआ है दांडी। सबसे पहले क्या हुआ? दांडी मार्च। ध्यान रखिएगा, सबसे पहले क्या है? दांडी मार्च। दांडी मार्च कब स्टार्ट होता है? दांडी मार्च स्टार्ट होता है 12 मार्च। 12 मार्च 1930 को स्टार्ट होता है, अहमदाबाद के साबरमती आश्रम से स्टार्ट होता है। उसके बाद में भारत में शुरू हुआ सविनय अवज्ञा आंदोलन। जब भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ तो गांधी जी को उठा के जेल में डाल दिया गया। और जब गांधी जी को उठा के जेल में डाल दिया गया तो इसी बीच में भारत में first round table conference, England में first round table conference fail हो गया। जब first round table conference fail हो गया तो ब्रिटिशर्स को ये बात समझ में आ गई, ब्रिटिशर्स को ये बात समझ में आ गई कि अगर भारत में काम करना है, भारत में काम करना है तो हमें क्या करना होगा? हमें गांधी को बुलाना होगा। इसीलिए गांधी ने, इसीलिए इरविन ने गांधी जी के साथ क्या किया था? समझौता किया था। कब किया था? 5 मार्च। 5 मार्च 1931 को, 5 मार्च 1931 को गांधी जी ने क्या किया था? इरविन के साथ एक समझौता किया। इसको बोलते हैं गांधी इरविन समझौता। तीसरी बात ध्यान रखिएगा कि इसके बाद जब गांधी जी दूसरे गोल मेज सम्मेलन में गए हैं तो वे कब होगा? 1931 में होगा। थर्ड नंबर पे क्या होगा? दूसरा गोल मेज सम्मेलन। और चौथे नंबर पे क्या होगा? जब गांधी जी दोबारा गोल मेज सम्मेलन से वापस आते हैं तो रैमसी मैकडोनल्ड बदतमीजी करता है और दलित समाज के लिए वो सेपरेट इलेक्ट्रॉल सिस्टम की वकालत करता है। और बाद में जब मामला बिगड़ जाता है, गांधी जी आमरण अनशन पे बैठ जाते हैं, तब जाके अंबेडकर और गांधी जी के बीच में क्या होता है? पूना पैक्ट होता है। दांडी कहाँ पर है? फटाफट बताइए। दांडी कहाँ पर स्थित है? दांडी है कहाँ बताइए फटाफट। दांडी कहाँ मिलेगी? दांडी मिलेगा नवसारी में। नोट करिए फटाफट, दांडी कहाँ पर है? नवसारी में। ऑप्शन आगे पीछे हो गया है, ऑप्शन आगे पीछे हो गया है। दांडी कहाँ पड़ता है? नवसारी में पड़ता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या है? अखिल भारतीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई है? चौरासी में, पचासी में, छियासी में, सत्तासी में। ध्यान रखिएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई है? अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो रही है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कहाँ पर हो रही है? बॉम्बे। कहाँ पर हो रही है? बॉम्बे। बॉम्बे में कहा? बॉम्बे में गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में कांग्रेस की स्थापना हो रही है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्न में से निम्न में से एक महात्मा गांधी के नेतृत्व में, महात्मा गांधी के नेतृत्व में चलने वाला आंदोलन नहीं है। वो है रौलट सत्याग्रह, वो है सविनय असहयोग आंदोलन, वो है सविनय अवज्ञा, वो है होम रूल आंदोलन। फटाफट बताइएगा। देखिए गांधी जी ने, गांधी जी ने 1920 में क्या चलाया है? गांधी जी ने 1920 में चलाया था नॉन कॉपरेशन। ठीक, गांधी जी ने रौलेट सत्याग्रह किया, रौलेट सत्याग्रह किया था 6 अप्रैल 1919 को। 6 अप्रैल 1919 को रौलेट कानून के खिलाफ उन्होंने सत्याग्रह किया था। उसके बाद सविनय अवज्ञा कब किया है? 1930 में किया है। लेकिन गांधी जी का संबंध जो है वो होम रूल आंदोलन से नहीं है। होम रूल आंदोलन का संबंध है तिलक से और एनी बेसेंट से। क्या ये बात समझ में आ रही है? चलो अच्छा, मतलब टफ क्वेश्चन क्लास समझ में आती है नहीं है। टफ क्वेश्चन आज जरा सा मैंने छोड़ दिया, आधों को तो हवा नहीं लगी कि सर चल क्या रहा है, कहाँ से क्वेश्चन लाए हो सर आज। हाँ ऐसा है क्या? टफ क्वेश्चन जो है देख के घबरा जाते हो? हम्म <laughs> चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। हाँ जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? 1907, 1907, 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन, 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? है ना, रास बिहारी घोष ने की थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, फिरोज शाह मेहता ने की थी, दादाभाई नौरोजी ने की थी। फटाफट बताइएगा।
ध्यान रखिएगा 1907 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सूरत अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की है? रास बिहारी घोष ने की है, रास बिहारी घोष ने की है। और रास बिहारी घोष इसलिए फेमस हुए क्योंकि कांग्रेस के उदारवादी नेता थे, और 1907 का जो सूरत अधिवेशन है ये इसलिए फेमस हुआ था क्योंकि इसी सेशन में क्या हुआ था, कांग्रेस जो है वो दो पार्ट में टूट गया था। कितने पार्ट में टूट गया? दो पार्ट में। एक बना इसका उदारवादी संगठन और एक बना इसका उग्रवादी। तो पूछा जाता है कि कांग्रेस का पहली बार विभाजन कब होता है? 1907 को सूरत के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में इसका डिवीजन होता है। हाँ जी बिल्कुल आएंगे एग्जाम में क्वेश्चंस, ऐसे ही आएंगे, तभी तो क्वेश्चन करवा रहे हैं रोहित, बड़े बड़े क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। चलिए ये मीटिंग का आपको पिक्चर दिखा रहे हैं, मीटिंग इस समय ब्लैक एंड वाइट में थी, अब पिक्चर क्लियर नहीं है इसकी, ठीक है। आज तो बड़े क्वेश्चन हैं, ठीक है, हाँ आज तो बड़े क्वेश्चन आई आ ही गए हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अपने बंदी बनाए जाने से पहले महात्मा गांधी ने लोगों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा आदेश निर्धारित नहीं किया था? आप जानते हो कि आठ अगस्त 1942, 8 अगस्त 1942 गांधी जी ने शुरू किया था आपका भारत छोड़ो आंदोलन। लेकिन भारत छोड़ो आंदोलन जब उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने क्या बोला, उन्होंने क्या नहीं बोला था? करो या मरो नहीं बोला था, सरकारी प्रशासन को संपूर्ण हड़ताल के माध्यम से बेकार बना देना, मृत्यु के जोखिम पर भी राष्ट्र को जीवित रखना और अपने को ब्रिटिश सम्राट सम्राट की प्रजा के रूप में देखना। बताइए, इमेजिन कीजिए क्या जवाब हो सकता है। ध्यान रखिएगा कि भैया डी जवाब होगा। गांधी जी कैसे कह सकते हैं कि खुद को जो है वो भी 1942 में गांधी जी बोलेंगे, 1942 में गांधी जी बोलेंगे कि भैया जो है भारत के जो लोग हो तुम जो है ब्रिटिश सम्राट के अधीन है ना। अरे पगला गए हो क्या भैया, ऐसा ना बोल सकते हैं। गांधी जी बोलते थे पटक के मारना, ठीक है भाई है तेरा, पटक के मारना कोई टेंशन की बात नहीं है, करो या मरो। देश की आज़ादी करने, आज़ादी लेने के लिए अगर कचरना पड़े तो कचर देना, टेंशन ना लेना, भाई जरा जिंदा है, है ना। चलो कचर के मारना, कचर कचर के मारते थे अंग्रेज़ों को, है ना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, 1946, 1946 की बात की जाए दोस्तों याद रखिएगा 1946, गुरप्रीत बेटा ध्यान रखना, 1946 में नौसेना का विद्रोह हुआ, है ना। नौसेना का विद्रोह जो हुआ था वो बेसिकली किस जहाज का, किस जहाज पे विद्रोह हुआ था? आईएनएस विराट, आईएनएस तलवार, ये सी है, उसके बाद में आईएनएस क्राउन, इनमें से कोई नहीं। फटाफट बताइएगा दोस्तों, ये बेसिकली चक्कर क्या था आप जानते होंगे। फरवरी 1918, सॉरी फरवरी अट्ठारह फरवरी 1946 बम्बई है, बम्बई के पास में एक जहाज खड़ा हुआ था, उसका नाम था आईएनएस विराट। क्या नाम था? आईएनएस, सॉरी आईएनएस तलवार। आईएनएस तलवार खड़ा हुआ था। आईएनएस तलवार में इंडियंस बैठे हुए थे बेसिकली। जब आईएनएस तलवार में इंडियंस बैठे हुए थे, है ना, जब आईएनएस तलवार में इंडियंस बैठे हुए थे और वो काम कर रहे थे तो उन्होंने शायद अपने खाने की डिमांड की कि जो अंग्रेज उस समय ऑफिसर हुआ करते थे, तो शिप पे जो खड़े हुए लोग थे उन्होंने कहा कि भाई हमको अच्छा खाना चाहिए। बोला ना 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 ना, तुम्हारी औकात जो है वही मांगा करो, औकात से ऊपर मत मांगा करो। तो बोला कि ये कौन सी बात होती है? तो जितने भी आईएनएस तलवार के लोग थे उन्होंने क्या किया, एकदम से विद्रोह कर दिया। और कहा जाता है कि ये जो विद्रोह था वास्तव में विद्रोह नहीं था, ये ब्रिटिशर्स के लिए ताबूत साबित हुआ, क्योंकि इसी घटना के बाद जब ये बहुत बड़ा विद्रोह हो जाता है, उसके सपोर्ट में नौसेना, वायुसेना और थल सेना सभी के सभी आ जाते हैं, तो ब्रिटिशर्स को उस बात का एहसास हो गया था कि अब उनका वक्त हिंदुस्तान में पूरा हो गया है और अब उन्हें हिंदुस्तान से चलने का वक्त आ गया। इसीलिए देखिएगा जब फरवरी उन्नीस सौ अठारह, फरवरी 1946 में नौसेना का विद्रोह होता है तो उसी के बाद जो ब्रिटिशर्स हैं वो भारत के कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए, भारत की आज़ादी की तरफ आगे बढ़ने के लिए मार्च 1946 में कैबिनेट मिशन को हिंदुस्तान भेजते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन ये देखिए, ये है, लिखा भी हुआ है हिंदुस्तान स्टैंडर्ड का क्वेश्चन का ये उस समय कटिंग भी है, इंडियन सेलर्स इन रिवोल्ट, ठीक है, six hour battle with British troop, है ना। ये देखिए उस समय का पूरा का पूरा अखबार का फ्रंट पेज बना हुआ है, है ना, आपको देख के अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्टुअर्ट, है ना। आप देखिएगा जो स्टुटगार्ट है, है ना, वहां पर क्या हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन हुआ, जिसमें भारतीय, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को फहराया गया था। स्टुअर्टगार्ट के स्टुअर्टगार्ट में अंतर्राष्ट्रीय समाजवादी सम्मेलन हुआ था, वहां पे भारत के झंडे को पहली बार फहराया था किसने, एम एन रॉय ने, वी डी सावरकर ने, मैडम भीकाजी कामा ने, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि अगर स्टुअर्टगार्ट की बात करें तो स्टुअर्टगार्ट में भारत के झंडे को पहली बार फहराया था किसने, मैडम भीकाजी कामा। मैडम भीकाजी कामा की बात की जाए, मैडम भीकाजी कामा महाराष्ट्र में रहने वाली हैं, बॉम्बे में रहने वाली पारसी हैं और इन्हें भारतीय क्रांति की माँ कहा जाता है, है ना। बड़ी खतरनाक लेडी हैं ये, ठीक है। कौन, मैडम भीकाजी कामा, दमदार, है ना। चलो कोई बात नहीं अभिनव, ये जब आप डीप में पढ़िएगा तो आपको जानने को मिलेगा। यही है मैडम भीकाजी कामा, इनकी फोटो है। मैडम भीकाजी कामा की बात की जाए तो मैडम भीकाजी कामा जो हैं ये बॉम्बे की रहने वाली हैं, इन्हें भारतीय क्रांति की माँ बोला जाता है और यही वो लेडी हैं जिन्होंने भारत का फ्लैग पहली बार बनाया था। आपसे अगर पूछा जाए कि भारत का फ्लैग किसने बनाया था पहली बार, ये हैं लेडी मैडम भीकाजी कामा, ठीक है। चलिए, ये ग्रेट लोग थे, इन इन्हीं लोगों की वजह से, बहुत सारे लोगों की वजह से हमें क्या मिला है, हमें जो है हाँ आज़ादी देखने को मिली है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसने राष्ट्र को चतुर्थमुखी कार्यक्रम बहिष्कार, स्वदेशी, राष्ट्रीय शिक्षा दिया। ए ऑप्शन है दादा भाई नौरोजी, बी ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, सी ऑप्शन है महात्मा गांधी और डी ऑप्शन है अरविंदो घोष। देखिए अगर हम बात करें इस ऑप्शन के साथ में तो हमको जाना पड़ेगा बी के साथ में, तिलक साहब। तिलक साहब एक ऐसे व्यक्ति थे जो कहते थे कि स्वराज, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। ठीक है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, इस बात की वकालत करते थे और कहते थे कि स्वराज जब अपनाएंगे तो हमें स्वदेशी को अपनाना पड़ेगा, विदेशी का बहिष्कार करना पड़ेगा। और स्वदेशी में क्या होगा, स्वदेशी में हमें राष्ट्रीय शिक्षा को बढ़ावा देना पड़ेगा, हमें इंडिया में स्कूल खोलने पड़ेंगे जिसका संचालन इंडियंस करेंगे और जहाँ इंडियंस के लिए इंडियन एजुकेशन को दी जाएगी, ना कि वेस्टर्न एजुकेशन को दी जाएगी। ठीक है, हाँ जी। अगला देखिएगा, किस वाइसरॉय को, किस वाइसरॉय को भारतीय राष्ट्र, भारतीय राष्ट्रवाद का, किस वाइसरॉय को भारतीय राष्ट्रवाद का उत्प्रेरक कहा जाता है? उत्प्रेरक का मतलब समझते हो क्या होता है? प्रोवोक करने वाला। किसने भारत के इंडियन नेशनल मूवमेंट को प्रोवोक किया है? लॉर्ड मिंटो, डलहौजी, कर्जन या कैनिंग? एक बात बताइएगा कि इंडियन नेशनलिज्म की अगर बात की जाएगी तो इंडियन नेशनलिज्म को अगर प्रमोट करने की बात करें तो नाम किसका जाता है? इंडियन नेशनलिज्म को प्रमोट करने में नाम जाता है किसका? लॉर्ड कर्जन का जाता है। किसका जाता है? लॉर्ड कर्जन का जाता है। अगर लॉर्ड कर्जन की अगर बात करें तो लॉर्ड कर्जन के साथ समस्या ये है कि लॉर्ड कर्जन ने भारत में जो काम किए थे वो बेसिकली इंडियन के खिलाफ थे। उसने भारतीय विश्वविद्यालय आयोग लगाया, वो भी बहुत गलत था। उसने बंगाल का पार्टीशन किया जिसकी वजह से लोगों को इस बात का एहसास हो गया कि ब्रिटिशर्स किसी भी दृष्टिकोण से हमारे हितैषी नहीं है। तो इस आदमी की हरकतों की वजह से भारत के लोगों में चेतना ये जागृत हुई कि भारत में जो ब्रिटिशर्स हैं वो एक्सप्लॉइटर हैं और वक्त आ चुका है कि हमें एक झंडे के नीचे आना पड़ेगा। और इसीलिए इंडियन नेशनलिज्म में अगर एक करने में रोल जाता है तो इस बेवकूफ़ की हरकतें है ना, इस आदमी की बेवकूफ़ी चक्कर में क्या होता है कि लोग यूनाइट होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, मुस्लिम लीग। आपने जानते हो कि मुस्लिम लीग की फाउंडेशन कब हुआ है? मुस्लिम लीग की स्थापना होती है 1906 में। लेकिन मुस्लिम लीग का प्रथम अधिवेशन किस वर्ष हुआ था? प्रथम अधिवेशन किस वर्ष हुआ था? 1905, 1906, 1907 या 1909? फटाफट बताइएगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा कि मुस्लिम लीग का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था वो कब हुआ था? 1907 में हुआ दोस्तों। 1907 में हुआ था मुस्लिम लीग का प्रथम अधिवेशन। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। और कहाँ पे हुआ था? आई थिंक कराची में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कराची में, कराची में आई थिंक हुआ था। एक बार चेक कर लीजिएगा। नेहा भैया गुड इवनिंग। कोई बात नहीं नेहा।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए, गदर पार्टी। गदर पार्टी की बात की जाए, निम्नलिखित में से कौन जो है गदर पार्टी से संबंधित नहीं था? गदर पार्टी की बात करें, लाला हरदयाल नहीं थे, करतार सिंह सराभा नहीं थे, गणेश विष्णु पिंगले नहीं थे, श्याम जी कृष्ण वर्मा नहीं थे। जो गदर पार्टी है दोस्तों, गदर पार्टी से कौन संबंधित नहीं था? गदर पार्टी की बात की जाए 1913, 1913 में अमेरिका में जगह है सैन फ्रांसिस्को, और उसी अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में गदर पार्टी की स्थापना होती। अब गदर पार्टी की स्थापना में कौन आदमी नहीं है? तो ये आदमी नहीं है, श्याम जी कृष्ण वर्मा। श्याम जी विश्व जो श्याम जी कृष्ण वर्मा हैं ये बेसिकली एक्टिव हैं अमेरिका में नहीं बल्कि इंग्लैंड में। ये कहाँ पे एक्टिव हैं? ये इंग्लैंड में एक्टिव हैं। और बाकी गणेश विष्णु पिंगले, लाला हरदयाल, करतार सिंह सराभा, ये जितने भी महान लोग हैं सब कहाँ संबंधित हैं? जितने भी महान लोग हैं कहाँ संबंधित हैं? ये गदर पार्टी से संबंधित हैं। और गदर पार्टी की स्थापना कहाँ पे होती है? अमेरिका में जगह है सैन फ्रांसिस्को, वहीं पर इसकी स्थापना होती है। अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ, ये गदर पार्टी का सिंबल है, देख लीजिएगा, गदर पार्टी का फ्लैग है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसके शासनकाल में, किस वाइसरॉय, किस वाइसरॉय के शासनकाल में, किस वाइसरॉय के शासनकाल में श्वेत विद्रोह हुआ? किस वाइसरॉय के शासनकाल में श्वेत विद्रोह हुआ था? Lord Curzon, Lord Minto, Lord Ripon, Lord Hardinge. फटाफट बताइएगा, किस वाइसरॉय के शासनकाल में श्वेत विद्रोह हुआ था? Curzon, Ripon, Curzon, Minto, Ripon, Hardinge. शालू करवाते हैं, ऐसा नहीं है सब करवाते हैं, लेकिन जो है बड़े बड़े क्वेश्चंस हैं, हर बच्चे को मिलना चाहिए सब चीज़ें, है ना। इसीलिए ध्यान रखिएगा कि जो ये जो वाइट रेवोल्यूशन हुआ था, ये जो वाइट रेबेलियन हुआ था, ये बेसिकली हुआ था लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। लॉर्ड रिपन, लॉर्ड रिपन क्यों? आप जानते हो कि भारत में जितने भी वाइसरॉय आए उन सभी वाइसरॉयों में, है ना, उन सभी वाइसरॉयों में अगर कोई अच्छा इंसान था तो वो लॉर्ड रिपन था। लॉर्ड रिपन की बात यह है कि जब लॉर्ड रिपन भारत का वाइसरॉय था तो कहा जाता है कि इसकी जो परिषद थी रिपन की, तो उस परिषद में मेंबर हुआ करते थे जो कानून मंत्री थे उस समय के, उनका नाम था इल्बर्ट। इल्बर्ट एक बिल आया था, उस बिल में ये लिखा हुआ था कि किसी भी गोरे का मुकदमा जो है वो कोई भी इंडियन जज सुन सकता है। ये ये बेसिकली उसमें लिखा हुआ था, ये कोई भी इंडियन जज सुन सकता है। अब जब उस बिल में ये लिख दिया गया कि कोई भी जज सुन सकता है दोस्तों, तो इसी के ऊपर सारे जितने भी गोरे थे, जितने भी श्वेत लोग थे, वो सब के सब बरगला गए। बोला ये कौन सी बात होती है, रिपन बिल्कुल जो है इल्बर्ट जो है पगला गया है, ये ऊट पटांग बात कर रहा है, हम ऐसा नहीं मानते हैं। क्योंकि अंग्रेज़ों को इस बात का डर था कि अगर ये बिल पारित हो गया तो भारतीय जजेस यूरोपियंस का मुकदमा सुनेंगे, और यूरोपियंस ने भारत में केवल गरीब आदमियों का, अमीर आदमियों का, जितने भी इंडियंस हैं उनको केवल बेइज्जत किया है, उनके संसाधन को छीना है, उनका अपमान किया है, उनका तिरस्कार किया है, उनको एक्सप्लॉइट किया है।
इसीलिए अगर उनके बीच का कोई आदमी जज बनता है तो पक्का अंग्रेज़ों को फांसी के तख्ते पे टांग देगा। इसीलिए समझ गए थे कि अगर ये लॉ पारित हो गया तो या तो हम फांसी के तख्ते पर झूल रहे होंगे या तो लंबी लंबी सजाएं झेल रहे होंगे। इसीलिए अंग्रेज़ों ने बोला इल्बर्ट पागल हो गया है। इसीलिए अंग्रेज़ों ने क्या कर दिया, भारत में विद्रोह कर दिया। इसी को बोलते हैं श्वेत विद्रोह बोलते हैं। और ये हुआ था लॉर्ड रिपन के शासनकाल में दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ जी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन है? बताइए मुझे कि इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष हैं उनका नाम है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, उसके बाद में शौकत अली, उसके बाद में बदरुद्दीन तैयब जी, उसके नाम है मोहम्मद अली। इन चारों में कौन है, इन चारों में कौन है जो कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष है? ध्यान रखिएगा, जो कांग्रेस का पहला मुस्लिम अध्यक्ष है उसका नाम है बदरुद्दीन तैयब जी। क्या नाम है? बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी की बात करें तो आप देखिएगा कि 1887, 1887 में कांग्रेस की मीटिंग हुई थी मद्रास में, और जब कांग्रेस की मीटिंग 1887 में मद्रास में होती है तो उस ज़माने में बदरुद्दीन तैयब जी को कांग्रेस का अध्यक्ष पहली बार बनाया गया था, और ये पहले मुसलमान थे जो कांग्रेस के अध्यक्ष बन के तैयार हुए थे। चलो कल ध्यान रखिएगा, कल ध्यान रखिएगा दोपहर में मेरी कल सुबह 10 बजे से मैराथन क्लास सभी टीचर्स की लगी हुई है, और उसके बीच में कल मेरी जो क्लास होगी 1 बजे होगी, और 1 बजे जो होगी कल इतने बड़े क्वेश्चंस नहीं होंगे। कल क्वेश्चन का लेवल कैसा होगा, थोड़ा छोटा होगा, क्योंकि जब छोटा होगा थोड़ा पकड़ने में आसानी रहेगी, क्योंकि मैं समझ रहा हूँ कि बहुत सारे बच्चों ने, हाँ मैं प्रियंका इसके ऊपर एक अलग से क्लास लूँगा जहाँ पे मैं सारे के सारे वाइसरॉय आपको बताऊँगा, आपको समझ में आएगा कि भाई सारे के सारे वाइसरॉय कौन-कौन की फ़ोटो भी दिखा दूंगा, उनके बारे में सारी बातें मैं बता दूंगा। आप चिंता मत करो, क्योंकि आप देख रहे हो कि अब Unacademy ने बोला कि भाई अपना क्लास करो तो पूरा आराम से क्लास चलेगा, टेंशन ना लो, है ना। यहीं पे क्लास लूँगा मैं, यहीं पे क्लास लूँगा मैं, सारे के सारे फोटोग्राफ्स दिखा दूंगा आपको, है ना, उनके बारे में सारी बातें बता दूंगा मैं आपको अलग से। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये हैं बदरुद्दीन तैयब जी, फोटो देख लीजिए, बदरुद्दीन तैयब जी 1887 कांग्रेस के पहली बार क्या बनते हैं, मुस्लिम अध्यक्ष बनते हैं। हाँ अभिनव, मैं ट्रिक से बताऊंगा भाई। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मोतीलाल नेहरू, है ना, बताइए निम्न में से कौन सा व्यक्ति मोतीलाल नेहरू समिति का अध्यक्ष नहीं था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जी आर प्रधान, सर अली इमाम या अरविंदो घोष। मुझे बताइए कि इन चारों में कौन सा ऐसा व्यक्ति था जो फरवरी 1928, फरवरी 1928 में बनने वाली मोतीलाल नेहरू समिति का अध्यक्ष नहीं था। ध्यान रखिएगा, जवाब होने वाला है डी, अरविंदो घोष। अरविंदो घोष का नाम मैंने क्यों लिया? अरविंदो घोष का मैंने नाम इसलिए लिया क्योंकि आप जानते हो कि अरविंदो घोष एक उग्रवादी, ये उग्रवादी नेता थे। क्या थे? उग्रवादी नेता थे।
और अरविंदो घोष का नाम जो है वो क्रांतिकारी गतिविधियों में भी आता है। कहा जाता है कि जब 1908 में 1908 में जब मुजफ्फरपुर के जो अधिकारी थे, है ना, बिहार में, उनकी जब हत्या की गई थी, उनकी हत्या का प्रयास किया गया था, तो उनकी हत्या के प्रयास में इनका नाम भी आया था अरविंदो घोष का, ठीक है। अरविंदो घोष की बात की जाए तो अरविंदो घोष जो थे वो बच गए थे, और जब ये बच गए थे अरविंदो घोष तो ये चले गए थे कहाँ, ये चले गए थे पौंडीचेरी 1908 के आसपास। और पौंडीचेरी जाने के बाद में इन्होंने अपना आश्रम खोल लिया था और फिर ये सन्यासी बन गए थे। तो 1908 के बाद इनकी राजनीतिक करियर पूरी तरीके से ख़त्म हो गया था। जब 1908 में राजनीतिक करियर ख़त्म हो गया अरविंदो घोष जी का, है ना, अरविंदो घोष का जब राजनीतिक करियर खत्म हो गया है तो कैसे फरवरी 1928 में बनने वाली नेहरू रिपोर्ट के वो मेंबर हो सकते हैं। इसका मतलब है कि अगर आपको इस, इस क्वेश्चन का आंसर करना है तो आपको दूसरी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। आप समझ पा रही हो मेरी बात को कि कैसे एक इंफॉर्मेशन के माध्यम से दूसरे सवाल सही होते हैं। आपको इस क्वेश्चन के बारे में कुछ नहीं पता हो, लेकिन आपको अरविंदो घोष के बारे में पता होता तो आप इन सवालों को सवाल जो है कर ले जाते हैं। आप टफ क्वेश्चन करना सीखिए ताकि आप जो है आसान क्वेश्चन आसानी से कर पाइए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किसे तिलक, आ, हमारे तिलक साहब को किसने कहा था कि ये भारतीय अशांति के जनक हैं? बताइए किसने कहा था कि ये भारतीय अशांति के जनक हैं? कर्जन ने कहा था, स्मिथ ने कहा था, वैलेंटाइन शिरोल ने कहा था, या हेनरी कॉटन ने कहा था? इन चारों में से किसने कहा था? इन चारों में से किसने कहा था कि जो तिलक हैं वो भारतीय अशांति के जनक हैं? भैया मुलायम यादव नमस्ते भैया, है ना, एन के भैया नमस्ते, नाम बता दो भैया एन के आपका नाम क्या है? ध्यान रखिएगा कि तिलक साहब को क्या कहते हैं, तिलक साहब को बोलते हैं भारतीय अशांति का जनक, और ये एक स्टेटमेंट दिया है वैलेंटाइन शिरोल ने। आज तो पूरा क्लास जो है बाउंसर मारा है सर, आज जो है सर आप जो है बाउंसर पे बाउंसर मारे जा रहे हो। हाँ? आज का सेशन जो है पहला ही ओवर जो है ब्रेटली वाला, शोएब अख्तर वाला, ये गेंदें जो है सनसन सनसन निकल रही है सर। आज तो सर एक भी फुल टॉस गेंद नहीं दे रहे हो सर, आज एक भी फुल टॉस गेंद नहीं है सर। पूरे एक घंटे से सारे के सारे बच्चे जो हैं जो हैं लगातार, ठीक है। अच्छा ये आपकी भाभी हैं, ओके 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 नीरा जी, है ना, सारे के सारी बॉलें जो कनपट्टी से निकल रही हैं, सोच रहे हो क्या सर कहाँ चले गए। हाँ चीकू तुम्हारा भी नमस्ते भैया, तुम्हारा भी नमस्ते आज, है ना। चलो भैया सबका नमस्ते ले लेते हैं। ये हैं हमारे बाल गंगाधर तिलक जी, ऑनरेबल लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। ये वो आदमी हैं जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने महाराष्ट्र में लोगों को एक मंच पे लाने के लिए, लोगों में राष्ट्रवाद की भावना जगाने के लिए शिवाजी उत्सव, गणपति उत्सव के माध्यम से लोगों को यूनाइट किया था, है ना। इन्होंने मराठी नामक अखबार चलाया था, इन्होंने जो है केसरी नामक अखबार चलाया था कि लोगों को लिख लिख कर, लिख लिख कर जो है, आ, लिख लिख कर चीज़ों को समझाया जा सके। इनके बारे में अंग्रेज कहते थे जब तक ये आदमी जिंदा रहेगा तब तक जो है बिल्कुल घर में शांति नहीं रहेगी, अशांति का जनक है। बहुत बेहतरीन आदमी है ये।
हाँ प्रीति <laughs> होता है, कभी कभी होता है, गेंदें जो है कनपट्टी से निकल जाती हैं, कभी कभी जो है निकल जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन, ये भी नया क्वेश्चन है आज, ये भी सन्नाटा, सन्नाटा लगने वाला नहीं है, कल लगेगा सन्नाटा, आज जो है हाईवे खेलो, है ना, कभी कभी जो ऐसी गेंदें खेलनी चाहिए। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान देखिए क्वेश्चन क्या है कि आज तक केवल यही पढ़े थे सविनय अवज्ञा आंदोलन आप लोग। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान सरोजनी नायडू, हाँ जी सरोजनी नायडू ने कहाँ पर नमक डिपो पर धावा बोलने के लिए सत्याग्रहियों का नेतृत्व किया था? सर क्वेश्चन ही नहीं सुना है हमने तो आज। दांडी, क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन ऑप्शन देखिए, ऑप्शन में है दांडी, आ, वडेला, सनीकट्टा, धरसना। और ये सर नाम तक नहीं सुने हैं सर, जवाब होगा धरसना में। ठीक है, हुआ क्या था कि जब भारत में सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था तो जो नमक फैक्ट्री थी धरसना में, है ना, धरसना में जो नमक फैक्ट्री थी, और उसी नमक फैक्ट्री के ऊपर जो है आ, सरोजनी नायडू ने अटैक किया था अपने लोगों के साथ कि भाई हमारा नमक बनाना हमारा अधिकार है। पुलिस को पता चल गया था, तो कहा जाता है कि पुलिस ने लोहे की जो छड़ होती है ना, लोहे की मोटी वाली छड़, उस लोहे की मोटी वाली छड़ से सरोजनी नायडू समेत जितने भी सत्याग्रही थे उनको बहुत मारा था, इतना मारा था, इतना मारा था कि मैं क्या बताऊं। इसीलिए मैक्स, आ, इसीलिए कोई वेबर नाम का पत्रकार था, उसने इस घटना को बहुत विस्तार से लिखा है कि कैसे इतनी क्रूरता की जा सकती है। ठीक है, एक अहिंसक भीड़ के ऊपर कैसे इतनी क्रूरता की जा सकती है। हाँ जी, मैं हर घटना को पिक्चर के माध्यम से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये हैं सरोजनी नायडू, है ना, नाइटिंगेल ऑफ इंडिया, है ना, भारत की जो कोकिला बहन, हाँ, कोकिला कहते हैं इनको, पता कोकिला मोदी जी होती तो जो है <laughs> चलिए चलिए एक क्वेश्चन बताइएगा दोस्तों, क्वेश्चन आपके फिर अगला क्वेश्चन मैंने पूछा है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने एक प्रस्ताव पारित किया जिसमें बकरीद के अवसर पर गोवध का निषेध किया? क्वेश्चन बताइएगा दोस्तों, क्वेश्चन बताइएगा, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में मुस्लिम लीग के, मुस्लिम लीग जो 1906 में गठित हुई है, प्रस्ताव पारित किया कि बकरीद के अवसर पर, जब बकरीद होता है तो बकरीद के अवसर पर गोवध हमें नहीं करना चाहिए, गाय की हत्या नहीं करनी चाहिए। 1909 मुस्लिम लीग के अमृतसर अधिवेशन में, है ना, 1937 के मुस्लिम लीग के लखनऊ अधिवेशन में, 1940 के लखनऊ लीग के लाहौर अधिवेशन में उपयुक्त में से कहीं नहीं। ठीक है, अभी ना आज जो है, हाँ होता है कभी कभी जो है पिचें जो होती हैं, हम सोच के आते हैं कि आप 200 रन बनाएंगे, 200 रन प्ले करेंगे, लेकिन जो पिच होती है वो पता चला 100 के अंदर ही टपक गए। आज 100 वाली पिच है, <laughs> आज जो है, आज जो है खतरनाक क्वेश्चन है, आज जो है लेवल पार किया है हमने, ठीक है। चलिए, बहुत उछलते थे यार, टिक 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 मारते थे हमारे, जब हम देखते थे अक्सर हम देखते थे मेरे क्लास में, हम अक्सर देखते थे कि हम मेरे, मैं पढ़ा रहा हूँ और आंसर जो खटाखट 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 आ रहे, ओवर कॉन्फिडेंस शिकार, सर हम तो शेर हैं। हल्का सा पिच घुमा के देखा <laughs> पूरा क्लास जो है सन्नाटे में है, चल क्या रहा है मेरे साथ में भाई, ऐसे कौन करता है रे, ठीक है। ध्यान रखिएगा, इसका आंसर क्या होगा, 1919 में मुस्लिम लीग का जो अमृतसर में अधिवेशन हुआ था, उस अधिवेशन में कहा था कि भाई देखो बकरीद के अवसर पे हमें गाय की हत्या नहीं करनी चाहिए। ये 1919 का अधिवेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? देखो भाई, देखो भाई ये चक्कर क्या है कि आप जानते हो कि 1919 में आ, खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ। आप एग्री करते हो कि 1919 में खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ? 1919 में जब खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ तो खिलाफत आंदोलन को सपोर्ट गांधी जी ने भी किया था। और खिलाफत आंदोलन को जब गांधी जी ने सपोर्ट करना शुरू कर दिया तो मुस्लिम लीग भी एक्टिव थी उस समय, क्योंकि खिलाफत के मुद्दे से मुस्लिम लीग काफ़ी एक्टिव थी। तो उन्होंने कहा कि भाई चलो हिंदू सेंटिमेंट्स का भी हमें सम्मान करना चाहिए, हमें हिंदुओं की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए। तो उन्होंने प्रस्ताव पारित कर दिया कि जब बकरीद होगी तो उसमें हम किसी गाय की हत्या नहीं करेंगे। तो 1919 का मामला ये था पूरा का पूरा। ना ना प्रियंका, कभी कभी ऐसा देना चाहिए। <laughs> नहीं, कभी कभी ऐसा देना चाहिए, ऐसा नहीं है, है ना, ताकि आपको ओवर कॉन्फिडेंस ना हो जाए कि सर आप ऐसे कर सकते हैं, है ना। ओवर कॉन्फिडेंस से बच्चों को बचाने के लिए हमें करना पड़ता है। फिर एक और तगड़ा क्वेश्चन लीजिए, आज तो आपको तगड़ा क्वेश्चन देंगे देंगे। 1932 हुआ क्या था, 1932 में कलकत्ता विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह चल रहा था। आप समझ पा रहे हो, 1932 में कलकत्ता विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह चल रहा था। दीक्षांत समारोह जब चल रहा था तो बंगाल के गवर्नर पर किस क्रांतिकारी महिला ने गोली चला दी? आज तक नाम नहीं सुना है। बीना दास, प्रीतिलता वाडेकर जी, सुनिधि रॉय या अंबिका चक्रवर्ती। <laughs> बदला नहीं ले रहे हैं। क्या इस तरह के सवाल होने चाहिए? बिल्कुल होने चाहिए। जब इस तरह के सवाल होंगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि हमें इतिहास को बहुत गंभीरता से पढ़ना चाहिए, है ना। ताकि आपको मैं समझा रहा हूँ, मुझे लगता नहीं है कि मैंने एक भी बात जो है आपको समझाई नहीं है। मैंने क्रांतिकारी भी पढ़ाए हैं, मैंने आपको बंगाल के गवर्नर्स के बारे में बताया है, तमाम बातें बताई हैं। क्रांति का मतलब बताया, क्रांति का मतलब होता है जब हिंसा होती है। देखिए क्रांतिकारी जब नाम लिया तो क्या नाम लिया, गोली चलाई है। कंसेप्ट अगर आपने मेरे प्लस पे किए हैं तो आपको कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में कोई दिक्कत नहीं होगी। आप जब क्रांतिकारी पढ़ोगे वर्ड समझ जाओगे सर यहाँ पे कोई ना कोई हिंसा ज़रूर हुई होगी। अगर हिंसा नहीं होगी तो हिंसा जैसी गतिविधि होने की संभावना ज़रूर होगी, अपने आप पकड़ ले जाओगे। अगर मैं लिख दूंगा आंदोलन, समझ जाओगे सर आंदोलन है तो यहाँ पर हिंसा गुंजाइश बहुत कम है। हो सकता है कि छुटपुट मारपीट हो जाए, लेकिन आंदोलन में कभी भी हिंसा नहीं होती है। आप बेसिक को जब पकड़ लोगे तो बड़े-बड़े क्वेश्चन को देखने की आपके अंदर हिम्मत आ जाएगी, ठीक है। हाँ जी, ध्यान रखिएगा, अंबिका चरण चक्रवर्ती नहीं है, ये बीना दास ही है। हवा नहीं लग रही है सर जी, हवा नहीं लग रही है, बीना दास हैं। ध्यान रखिए इकतीस ए, प्रीति क्या बोली, ये बीना दास ही हैं। सुनैना बेटा जवाब होगा ए, बीना दास। बीना दास जो है बेसिकली संबंधित किससे थी? आप जानते हो बंगाल में एक क्रांतिकारी संगठन था जिसको लीड कर रहे थे कौन? आपके मास्टर दा। मास्टर दा मतलब क्या होता है, पूरा नाम मैं जान नहीं रहा हूँ, पूरा नाम क्या उनका आ, याद नहीं आ रहा है। जो टीचर थे उनका नाम नहीं याद आ रहा है, मास्टर दा उन्हें कहते हैं हम लोग, है ना। तो उसी क्रांतिकारी संगठन को लीड करने, जो क्रांतिकारी संगठन था उसी क्रांतिकारी संगठन के जो मेंबर थी वो बीना दास थी। बीना दास ने तय कर लिया था कि हम गोली मार के रहेंगे। देख रहे हो, है ना, देख रहे हो कि भाई साहब कैसे थे कि मार दो गोली, धाएं धाएं, ऐसे गोली मार देते थे पहले उस ज़माने के। ठीक है, चलो, अरे पचास लाइक तो पहुंचा दो, पचास लाइक कर दो। अभी आज टफ क्वेश्चन, इसका मतलब ये नहीं है कि आपसे उम्मीद नहीं करेंगे। कल जब टफ क्वेश्चन आए, जब आसान क्वेश्चन आएंगे तो फिर तो आग लगा देंगे, ठीक है। हाँ जी, ठीक है, जब कल टफ क्वेश्चन आएंगे तो आग लगा देंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान पेरिस में, पेरिस में भारतीय क्रांतिकारियों का नेता कौन था? पेरिस में भारतीय क्रांतिकारी गतिविधियों का नेता कौन था? श्यामजी कृष्ण वर्मा, मैडम बीकाजी कामा, एस आर राणा या वी डी सावरकर। फिर एक क्वेश्चन जो है, हाँ दीपिका पेट्रोल लेकर आओ, कल आग लगा देंगे एक बजे से लेकर दो बजे तक। एक बजे से दो बजे तक निरंतर एक घंटा कम से कम साठ से सत्तर क्वेश्चन रहेंगे और ऐसे रहेंगे जिसमें आप आग लगा सकते हो। ध्यान रखिएगा, कल सबको लेकर आइए, कल आसान रहेगा भाई, है ना। पेरिस में एक था मैडम बीकाजी कामा। मैडम बीकाजी कामा रहने वाली बॉम्बे की हैं, लेकिन बाद में ये पेरिस में एक्टिव हो गई थी, ठीक है। देखिए ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की फोटो है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर चल रहा था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, पाकिस्तान शब्द। देखिए पाकिस्तान वर्ड की बात की जाए तो पाकिस्तान शब्द का पहली बार इस्तेमाल किसने किया था? मोहम्मद अली जिन्ना ने, अहमद चौधरी रहमत अली साहब ने, सॉरी सर सैयद अहमद खान ने, चौधरी रहमत अली ने या मोहम्मद इकबाल साहब ने? फटाफट बताइए, फटाफट बताइए, पाकिस्तान शब्द का पहली बार इस्तेमाल किसने किया? मोहम्मद अली जिन्ना, सर सैयद अहमद खान, रहमत अली या मोहम्मद इकबाल? ध्यान रखिएगा सर सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान वो व्यक्ति, सॉरी रहमत अली चौधरी, रहमत अली चौधरी जो हैं ये ये रहमत अली, रहमत अली चौधरी की बात की जाए तो रहमत अली चौधरी साहब रहने वाले पाकिस्तान, ये रहने वाले पाकिस्तान, ये पंजाब साइड के रहने वाले थे और ये पढ़ते थे कैम्ब्रिज में, और कैम्ब्रिज में रहते हुए इन्होंने एक पैम्पलेट छापा था नाउ और नेवर। उसी में इन्होंने कहा था कि पाकिस्तान जैसी कोई चीज़ होनी चाहिए। पाकिस्तान का मतलब समझते हो क्या? पाकिस्तान, पाकिस्तान का मतलब होता है, वैसे नाम तो है पाकिस्तान लेकिन हरकतें पाकिस्तान वैसी नहीं है। पाकिस्तान, पाकिस्तान देखो, पा का मतलब होता है, पी का मतलब होता है पंजाब वाले एरिया, ए का मतलब होता है अफगानिस्तान के कुछ हिस्से, के का मतलब होता है कश्मीर और स्थान का मतलब होता है बलूचिस्तान। ये वो इलाका था, हाँ जी प्रियंका, सूर्य सेन को बोलते हैं मास्टर दा, सूर्य सेन को बोलते हैं मास्टर दा। भारत विभाजन से संबंधित, भारत विभाजन से संबंधित माउंटबेटन योजना, भारत विभाजन से संबंधित माउंटबेटन योजना सरकारी तौर पे कब घोषित हुई थी? 4 जून 1947, 10 जून 1947 और 3 जुलाई 1947। देखिए माउंटबेटन की अगर बात की जाए, अगर माउंटबेटन की बात की जाए, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है ना। आपको पता है ना कि अभी हाल ही में क्या हुआ था कि ऑस्ट्रेलिया टीम जो है कितने पर आउट हुई थी? ऑस्ट्रेलिया टीम कितने पर आउट हुई थी? 36 पर आउट हुई थी। हाल ही में जब ऑस्ट्रेलिया टीम जो है 36 पर आउट हुई थी, दुनिया ने उसका मजाक बनाया। दुनिया ने कहा कि भाई 36 पर आउट हो गई है टीम इंडिया जो है, और वो एक नंबर की बेवकूफ़ टीम है। रिकी पॉन्टिंग ने कहा कि हमारी टीम इंडिया जो है बेकार है, 4-0 से हरा देंगे। फिर हमारे लीडर्स खड़े हुए, हमारे जो यंग क्रिकेटर्स थे वो खड़े हुए, उन्होंने क्या किया, उसके बाद जो अंग्रेज़ों की और ऑस्ट्रेलियंस की जो बैंड बजाई है वो तो दुनिया ने देखी है, है ना, याद है ना, समझ में आ गया। देखो इंटरनेट ने भी साथ छोड़ दिया हमारा। अरे इंटरनेट महोदय चल जाओ भाई। हम्म, आ गए। सरिता जी भैया गुड इवनिंग। इंटरनेट ने साथ छोड़ दिया है। हम्म, चलिए, इंटरनेट सही नहीं चल रहा है मेरा थोड़ा सा, है ना, इंटरनेट में समस्या आ रही है। तो जो है अब आप लोगों से देखिए नेट चल गया है, है ना। देखिए क्लास अब आ, कुछ बातें बता रहा था आपको मैं, नेट चल गया है मेरा। तो मैं एक बात बता रहा था आपको कि अभी हाल ही में हमारी टीम जो है 36 पे ऑल आउट हो गई थी, और जब 36 पे ऑल आउट हो गई थी दुनिया वालों ने बड़ा मजाक बनाया। दुनिया ने कहा कि भाई टीम इंडिया जो है बेकार हो गई है, 36 पे ऑल आउट हो गई है, अब इससे कभी कुछ नहीं हो पाएगा। लेकिन हमारे जो यंगस्टर्स थे, हमारे जो लोग थे, उसी 36 के बाद, उसी 36 के बाद जो है अंग्रेज़ों की, ऑस्ट्रेलियंस की इतनी बैंड बजाई, इतनी बैंड बजाई, इतनी बैंड बजाई कि जो है पूरे ऑस्ट्रेलियंस की बैंड बजा के रख दी। कैसे कैसे क्या किया कि आप मुझे बताने की जरूरत नहीं है। इसीलिए अगर आप कभी-कभी मार्क्स नहीं आए, डजेंट मीन, डजेंट मीन कि आप जो है पढ़ने में कमज़ोर हो। हो सकता है कि उस दिन का प्रश्न पत्र इतना ज़्यादा हार्ड आ गया हो जो आपकी पहुंच से बाहर हो, है ना। ये नहीं कि आपने पढ़ा नहीं, पढ़ा था लेकिन उस दिन का प्रश्न पत्र आ गया था, लेकिन फिर आएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे, फिर अच्छा स्कोर करेंगे, टेंशन ना लिया करिए बिल्कुल जो है, है ना। चलिए तो सेशन को हम यहीं पे रोकेंगे और हम आपको, है ना, ये देखिए माउंटबेटन है, ये है लॉर्ड माउंटबेटन, ये है मोहम्मद अली जिन्ना, ये है पंडित नेहरू, ठीक है। चलिए तो सेशन को हम यही रोकना चाहेंगे। सेशन के लिए अब बहुत सारी कल बातें हैं, कल आपसे मुलाकात हम करना चाहेंगे। कल कितने बजे मुलाकात करेंगे दोस्तों आप लोगों से? कल हम बात करने वाले हैं कल आपसे करीबन 1 बजे। वैसे मैराथन क्लास सुबह 10 बजे स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन 1 बजे आप मेरे क्लास में ज़रूर आइएगा, 1 से 2 बजे आइएगा। आपको शानदार कम से कम 60 क्वेश्चन और आसान क्वेश्चन रहेंगे, कल टफ क्वेश्चन नहीं रहने वाले हैं। और अपने मित्रों को लेकर आइएगा। और ध्यान रखिएगा कि फीस स्ट्रक्चर क्या है, 3 महीने की ब-, 2250 है, 6 महीने की 3600 है, 1 साल की 4500 रुपये है और 2 साल की 5400 रुपये है। बाकी आप रेफरल कोड का इस्तेमाल करिए चंचल अग्रवाल, क्योंकि जितने भी बैचेस चल रहे हैं हमारे यहाँ, चाहे हमारे यहाँ CTET का बैच चल रहा हो, चाहे हमारे यहाँ UPTET का बैच चल रहा हो, UPTET का हो, KVS देखिए KVS PRT का बैच चल रहा है जिसमें पूरी टीम पढ़ा रही है, है ना। तो जितनी भी बैचेस चल रहे हैं उन सारे बैचेस के लिए आपको भागना नहीं पड़ेगा। उन सारे बैचेस के लिए केवल आपको एक ही फीस देनी है जो कि अलग-अलग है। 3 महीने की 2250 है, 6 महीने की आपकी 2800 है, उसके बाद में <clears throat> उसके बाद में 6 महीने की आपकी जो है 3600 है, आ, एक साल की आपकी पैंतीस छत्तीस सौ फीस है, उसके बाद में चौवन, आ, आ, पैंतालीस सौ फीस है, और उसके बाद में 2 साल की फ़ीस जो है आपकी 5400 रुपये है। तो फीस स्ट्रक्चर एक बार देखिएगा, उसमें 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। आप रेफरल कोड का इस्तेमाल ज़रूर किया करिए, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट। जो कि इंटरनेट सही से नहीं चल रहा है, बार बार ये बफरिंग हो रही है, इसीलिए कल आपसे बात करेंगे 1 बजे। तब तक के लिए शुक्रिया, thank you so much, bye bye, take care.